Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में त्रिपुरी के कलचुरी वंश के शासक लक्ष्मणराज के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, त्रिपुरी के कलचुरी वंश के बारे में हम काफ़ी कुछ पहले भी पढ़ चुके हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और जो त्रिपुरी का जो कलचुरी वंश है उसमें आप अनेक वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं त्रिपुरी के कलचुरी वंश के शासक लक्ष्मणराज का इतिहास। लक्ष्मणराज का इतिहास। कलचुरी वंश के शासक युवराज प्रथम के बाद उसका पुत्र लक्ष्मणराज शासक बना था, ठीक है। तो जो युवराज प्रथम है इसके बारे में भी हमने काफ़ी कुछ आपको पहले पढ़ाया है, तो पहले वाले वीडियोस को आप देखिएगा, आपको एग्जाम में हेल्प मिलेगी। अब देखिए जो लक्ष्मणराज है ये एक शक्तिशाली राजा था। इसने कलचुरी साम्राज्य का विस्तार किया था। बिलहारी तथा गोहरवा के लेखों से लक्ष्मणराज के विजयों के बारे में पता चलता है। बिलहारी लेख के अनुसार लक्ष्मणराज ने कौशल राज को जीतते हुए आगे बढ़कर उड़ीसा के राजा से रत्न और स्वर्ण से जटिल कलिए अर्थात नाग की प्रतिभा प्राप्त की थी। इससे उसने सोमनाथ की पूजा की। इसी प्रकार बिलहारी लेख में कहा गया है कि उसने बंगाल के राजा को पराजित किया, पांडे राज को हराया, लाट के राजा को लूटा, गुर्जर नरेश को जीता तथा कश्मीर के राजा ने मस्तक झुकाकर उसके चरणों की पूजा की थी, ठीक है। इन लेखों का विवरण प्रशस्ति के प्रकार का है जिसमें अतिरंजना का पुष्ट मिलता है, ठीक है। तो प्रशस्ति क्या होता था, जिसमें बढ़ा चढ़ाकर बड़ाई की जाती थी, जिसमें सच्चाई कम होती थी और बढ़ा चढ़ाकर बातें ज़्यादा कही जाती थी। तो यही लक्ष्मण राज के बारे में कहा गया है। फिर भी कुछ ऐतिहासिक तथ्य निहित हैं, उसका सोमनाथ अभियान सही प्रतीत होता है। दसवीं शताब्दी के द्वितीयार्ध में गुर्जर तथा लाट भारी अव्यवस्था के शिकार थे। लाट प्रदेश पर राष्ट्रकूटों के सामंत शिलाहार वंश तथा उत्तरी गुर्जर पर कन्नौज के प्रतिहारों का अधिकार था। इन दोनों शक्तियों के पतन के दिनों में इन प्रदेशों से होते हुए सोमनाथ तक सफल अभियान किया गया होगा।
कौशल से तात्पर्य दक्षिण कौशल से है। यहाँ संभवतः उड़ीसा के सोमवंशी राजा राज्य करते थे। जहाँ तक बंगाल का प्रश्न है, हमें पता है कि दसवीं शताब्दी के द्वितीयार्ध से वहाँ शासन करने वाले पाल वंश की स्थिति निर्बल पड़ गई थी। ग्यारहवीं शताब्दी के प्रथमार्ध में कलचुरी बंगाल के शासकों के घनिष्ठ संपर्क में थे। संभव है इसी का लाभ उठाते हुए लक्ष्मणराज ने वहां सैनिक अभियान कर सफलता प्राप्त की हो। यहाँ तक हम कुछ ठोस आधार पर हैं, लेकिन जहाँ तक कश्मीर तथा पांड्य राज्य की विजय का प्रश्न है, यह शुद्ध रूप से काव्यात्मक प्रतीत होता है। लक्ष्मणराज ने अपनी पुत्री का विवाह चालुक्य नरेश विक्रमादित्य चतुर्थ के साथ किया था। ठीक है, तो जो चालुक्य शासक है विक्रमादित्य चतुर्थ, उसके साथ लक्ष्मणराज ने अपनी पुत्री का विवाह किया था। अपने पिता के समान लक्ष्मणराज भी शैव मत का पोषक था तथा शैव संतों को संरक्षण प्रदान किया तथा हृदय शिव के लिए बहुमूल्य उपहारों सहित वैद्यनाथ मठ का दान दिया। उसका प्रधान सचिव सोमेश्वर था, जिसने विष्णु का एक मंदिर बनवाया था। लक्ष्मणराज के बाद उसका पुत्र शंकरगण तृतीय राजा बना। उसके बाद उसका छोटा भाई युवराज द्वितीय राजा बना। गोहरवा लेख में उसे चेदिन चंद्र अर्थात चेदी वंश के राजाओं में चंद्र कहा गया है। उसने सोमेश्वर की उपाधि धारण की, किंतु सैनिक दृष्टि से वह निर्बल शासक था, जिसे वेंगी के चालुक्य नरेश तैल द्वितीय तथा परमार नरेश मुंज ने पराजित किया था। त्रिपुरी पर मुंज ने कुछ समय तक अधिकार बनाए रखा। उसके हटने के बाद मंत्रियों ने युवराज द्वितीय को हटाकर उसके पुत्र कोकल द्वितीय को राजा बना दिया था। उसके समय में कलचुरियों ने अपनी शक्ति एवं मर्यादा को पुनः प्राप्त कर लिया। कोकल द्वितीय ने गुर्जर नरेश अर्थात गुजरात पर आक्रमण कर चौलुक्य नरेश चामुंडराज को पराजित किया। उसने कुंतल तथा गौड़ शासकों के विरुद्ध भी सफलता प्राप्त की। उसने 1019 ईस्वी तक राज्य किया था। ठीक है, तो देखिए ये था आपका त्रिपुरी का लक्ष्मणराज। अब आगे हम आपको और भी काफ़ी कुछ त्रिपुरी के कलचुरी वंश के बारे में पढ़ाएंगे, तो इसी प्रकार बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।